सुबा उटते ही भूल कर भीना देखे ये दस चीजे बरना हो जाएंगे कंगार अगर दिन की शुरुवात अच्छी हो जाए तो पूरा दिन अच्छा ही बीता है लेकिन हमारे मन में कुछ ऐसे सवाल उटते हैं जिनसे हम परिशान हो जाते हैं कि सुबा उटते समय क्या ना देखने चाहिए वनना पूरा दिन आपका हो सकता है खराब नमबर एक जानवरों की तस्वीर कभी न देखे आजकल का चलन है हर किसी के घर में आपको कोई न कोई पालतू जानवर मिल ही जाएगा कुछ लोगों को जानवरों से बहुत ही प्रेम होता है कुछ लोग जानव जानवरों को अपने साथ सुला कर सुबह उठते ही उनी का चहरा देखते हैं लेगिन क्या आपको पता है कि सुबह उठते ही जानवरों का चहरा देखना शुब नहीं माना जाता हो सके तो सुबह उठते ही सूर्य भगवान को नमस्कार करें या फिर किसी भी भगवान की फ करते हैं या फिर कुछ लोग गरम पानी पीकर अपने दिन की शुरुवात करते हैं तो अगर आप भी रात के जूटे बरतन सिंक में भरे हुए छोड़ देते हैं तो आपके घर में लक्षमी कभी नहीं रुख सकती नमब तीन सुबा उटते ही बंद घड़ी कभी न देखे जिन लोगों को सुबा उटते ही समय देखने की आदत होती है वो थोड़ा सा समल जाएं क्योंकि अगर आपके घर की भी घड़ियां बंद पड़ चुकी हैं तो जल्दी ही उन्हें ठीक करा लें कहा जाता है सुबा इसमत भी बंद पड़ सकती है ये बुरे समय का प्रतिक मानी जाती है नमब चार सुबा उटते ही अपनी परचाई ना देखे सुबा उटकर अपनी या किसी अन्ने की परचाई बिल्कुल नहीं देखनी चाहिए अगर आप सूरे दर्शन के लिए निकल गए और अपनी पर चाहिए नमबर पांच सुबा उटते ही आइना कभी ना देखे सुबा सवेरे कभी भी आइना नहीं देखना चाहिए ऐसा माना जाता है कि सुबा उटते ही आइना देखने से रात भर की नकरात्मक्ता आइने से आपको प्राप्त होती है नमबर छे सुबा उटते ही कोई उ जरूर करें हाथ के हतेलियों में घंशाम सरस्वती और लक्षमी का वास होता है हतेलियों को कमल कहते हैं सुबह उठते ही सबसे पहले हतेलियों के दर्शन जरूर करें अब भगवान का नाम लेकर हतेलियों को चेहरे पर मल लें फिर अपने दिन की नई शुरुवात के लिए प्रात्ना करें इसके बाद जल पीएं और सूरे के तर्शन करें नमबर साथ सुबा उटते ही खाली गैस ना देखे माना जाता है रात को सोते वक्त गैस पर कोई भी पानी से भरा हुआ बरतन जरूर रखे ऐसा करने से घर हमेशा भरा पूरा रहता है आर्थिक तंगी भी कभी नहीं होती नमबर आठ सुबा उटते ही खंडित मूर्ती कभी न देखे सुबा उटते ही लोग मंदिर में जाकर पूजा पाट करते हैं लेकिन अगर आपके मंदिर में भी कोई खंडित मूर्ती है तो तुरंत हटा दे मंदिर में खंडित मूर्ती देखना शुप संकेत नहीं माना जा वो हमेशा दुख से गिरे रहते हैं और इससे हमारे जीवन और परिवार पर एक बुरा असर पड़ता है धन्यवाद